Welcome students, class eighth के honeydew बुक के chapter number five the summit within में आपका स्वागत है। आज हमने आपके लिए इसके शानदार top selected most important question answers prepare किए हैं शानदार ट्रिक के साथ में, और हमने जो ट्रिक आपके लिए बनाई है वो इतनी बढ़िया है, इतनी अच्छी है कि आप केवल मात्र जो हम क्वेश्चंस आपको बता रहे हैं उनके कुछ सेलेक्टेड आंसर्स याद करेंगे, तब आप उन आंसर्स और उन क्वेश्चंस को मिलाकर ही वर्ड लिमिट के अकॉर्डिंग आपके आंसर्स लिख पाएंगे। आइए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है standing on Everest the writer was, यानी एवरेस्ट पर खड़ा होकर जो लेखक था उसकी फीलिंग्स कैसी थी। ओवरजॉयड, अति प्रसन्न था, वेरी सैड, बहुत दुखी था, जुबिलेंट एंड सैड, यानी कि बहुत ज़्यादा उत्साहित था, खुशी उसके अंदर थी और दुखी भी था, यानी वो काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न अंदर से महसूस कर रहा था क्योंकि उसने विजय प्राप्त कर ली थी, वहाँ पहुँच गया था और उसे सैड फीलिंग भी आ रही थी। तो इसका जो आपका आंसर है वो है थर्ड, जुबिलेंट एंड सैड। अब आगे बढ़ते हैं। The emotion that gripped him was one of, जो भावना ने उसको जकड़ लिया था वो भावना क्या थी? तो इसमें सेकंड वाला आंसर आएगा आपके humility and a sense of smallness. Question number third है what are the three qualities that played a major role in the author's climb. वो तीन क्वालिटी जो गुण क्या है जिन्होंने मुख्य भूमिका अदा की लेखक की चढ़ाई में। तो ये तीनों के यहाँ पर मैंने तीनों लिख दिए हैं आंसर में। यहाँ पर है endurance, persistence and will power. अब ये लिखने के बाद में आपको शानदार ट्रिक दे रहा हूं, वॉट हटा देना, वॉट हटाकर फिर ये जो आपका क्वेश्चन है इसी को आगे बढ़ा देना। ये लिखने के बाद में will power के बाद में फिर आप यहाँ आर से इसको आगे बढ़ा देना, आर से आर द थ्री क्वालिटीज और कहाँ तक लिख दोगे, क्लाइंब तक, और लास्ट में ये जो क्वेश्चन मार्क है इसको हटा देना, आपका शानदार आंसर बन जाएगा। और हमें तीन शब्द याद करने, उसमें दो लाइन का आंसर बन जाएगा। Question number four, what was it about Mount Everest that the author found irresistible. वो कौन सी चीज है माउंट एवरेस्ट में जिसे देखकर जो ऑथर था वो अपने आप को रोक नहीं पाया? तो आंसर है the beauty, सुंदरता, अलूफनेस, एकांतता, माइट, शक्ति, रिगडनेस, रिगडनेस यानी उबड़ खाबड़ था वहाँ का, जो वहाँ का धरातल था। And the difficulties faced on the ways were the features that the author found irresistible. और जो वहाँ पर उसने जो सामना किया डिफिकल्टीज यानी कठिनाइयों का, ये सारी चीजें उसे लेखक को इरेसिस्टिबल लगी, यानी उसको नहीं रोक पाने जैसी लगी। Question number 5, what were the symbols of reverence left by members of the team on Everest? Everest पर जो टीम के सदस्य थे उन्होंने सम्मान के कौन से प्रतीक वहां छोड़े थे? तो आंसर है a picture of Guru Nanak, Guru Nanak ji की तस्वीर, a picture of goddess Durga, Durga माता की तस्वीर, a relic of the Buddha, Buddha का एक अवशेष। अब ये लिखने के बाद में फिर आपको क्या करना है, ये तीनों लिखने के बाद वॉट हटा देना है। वॉट हटाकर फिर वर से, जैसे इसमें लिखा था हमने ऊपर वाले में वर द सिंबल्स, यानी कि इसको बढ़ा देना है और यहाँ एवरेस्ट तक बढ़ा के और वैसे ही करना, क्वेश्चन मार्क हटा देना। फिर समझा देता हूँ, ये तीन शब्द लिखने के बाद, तीनों लिखने के बाद वर द सिंबल्स ऑफ यहाँ से बढ़ा देना, बुद्ध के बाद वर से इसको बढ़ा देना, दो लाइन का आंसर कंप्लीट हो जाएगा। Question number 6, what according to the writer did his experience as an Everester teach him? लेखक के अनुसार जो एवरेस्टर के रूप में उसका अनुभव उसे क्या सिखाता है? तो आपको कुछ नहीं करना है, फिर मैं समझा दूं, वॉट हटा देना है और अकॉर्डिंग से आपको आंसर लिखना है, एक कैपिटल में लिख देना, पहला अक्षर लिखेंगे तो according to the writer did हटा देना, according to the writer his experience as an Everester, और इस टीच को जब डिड हटाओ तो टोट में बदल देना, यहाँ पर लिख देना टोट हिम, क्वेश्चन मार्क हटा देना और टू फेस से फिर आगे बढ़ा देना, to face life's ordeals resolutely, यानी जीवन के ओडियल्स का मतलब होता है परेशानियां, कठिनाइयों को पूरी ताकत से फेस करे, सामना करे, सिखाते हैं। मैं फिर समझा दूं, अकॉर्डिंग का ये ए कैपिटल लिखना, जब आंसर लिखो तो अकॉर्डिंग से लिख देना, डिड हटा के यहाँ तक आ जाना और फिर इसको प्लस कर देना, वो लिखने के बाद शानदार आंसर बन जाएगा। बस याद तो इतना सही करना है और तो क्वेश्चन में से ही लिखना है। Why is adventure which is risky also pleasurable? जो एडवेंचर रोमांच होता है वो खतरे से भरा होता है, लेकिन उसमें आनंद क्यों आता है? आंसर है the adventure which is risky is also pleasurable because man takes delight in overcoming obstacles. ये जो रोमांच होता है जो खतरे से भरा होता है, लेकिन वो आनंद प्रदान करता है, क्योंकि इंसान को डिलाइट यानी आनंद की अनुभूति होती है जब उन ऑब्स्टेकल्स बाधाओं पर ओवरकम करता है, पार पाता है, विजय पाता है।
Man has the feeling of victory, मानव को एक विजय का फीलिंग होती है, एहसास होता है, एंड हैप्पीनेस, खुशी होती है, after having done something adventurous, जब वो कुछ रोमांच से भरा हुआ कार्य करता है तो उसे एक अजीब सी फीलिंग्स आती है, खुशी महसूस होती है। तो ये हमने आपके चैप्टर 5 के 7 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स बहुत शानदार ट्रिक से बनाए हैं, इन्हें अच्छे से तैयार करें। अगले वीडियो में आपके अगले चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स को जरूर शेयर करें, जरूर लाइक करें और अपने चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। Students, thank you.